अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद आप सब खैरियत होंगे। किचन से रिलेटेड या इवन वॉशरूम से रिलेटेड प्रोडक्ट आई है, इसका Overview करते हैं, ये इसका क्या मकसद है और ये किस तरह इसे यूज़ कर सकते हैं। इसे काउंटर टॉप या इवन आप इसे अंडर काउंटर soap dispenser कह सकते हैं। जनरल नेम तो इसका soap dispenser है। तो इसका फ़ायदा ये कि आप इसे, ये अंडर काउंटर आ जाएगा, ये आपको बॉटल जो है ये आपकी शेल्फ़ के ऊपर नज़र नहीं आएगी या सिंक के ऊपर या बेसन के ऊपर आपको बॉटल नज़र नहीं आएगी। आ, कुछ जो सिंक वगैरह होते हैं उनके अंदर ये ऑलरेडी आजकल इसका होल आ रहा है जिसके अंदर आप सोप बॉटल लगा सकते हैं ये अंडर काउंटर वाली। इसमें बस ये वाला पार्ट जो सिल्वर पार्ट है आपको नज़र आ रहा है, ये वाला बाहर रहता है और बाकी सारी जो ये वाली बॉटल है, ये देखें ये वाली जो नेक है, ये इतनी नेक है कि ये आपके जो काउंटर स्लैब होती है उसके वो अंदर ये वाली आ सकती है, उसके जो आप होल्ड करते हैं। काम तो इसका बस ये होता है, आप इसे प्रेस करेंगे सिंपल और ये इस तरह जिस तरह आम soap dispenser काम करते हैं तो ये आपका सोप निकलता है। लेकिन फ़ायदा बस ये है कि जो मॉडर्न आजकल किचन्स बन रहे हैं उनमें आपको बस ये बाहर नहीं रखना पड़ता। ये आपको मैं पिक्चर भी शेयर कर दूंगा, आप देख सकते हैं उसमें कि ये जो soap dispenser है ये किस तरह किचन में आपके सिंक के साथ या वॉशरूम में आपके जो बेसन होता है उसके साथ अटैच होते हैं। काफ़ी खूबसूरत लगते हैं ये। मैं आपको लगा के नहीं दिखा सकता क्योंकि मेरे पास कोई ऐसी ऑप्शन नहीं है जिसमें मैं ये आपको लगा के दिखा सकूं, लेकिन ये आपको अंडर काउंटर किचन में या वॉशरूम में आपको यूज़ हो सकते हैं। लेकिन ये मैं आपको प्रोडक्ट ओपन करके लाजमी दिखाऊंगा। ये देखें, ये जब आपको रिफिल करनी है आपको सिंपल ये ओपन करना है, इसके अंदर ये वाला स्ट्रॉ है, ये आपको इधर लगा लेना है। ये आपने इस तरह लगा लिया और ये जब आप पंप करेंगे तो इसमें से सोप जो है वो आपके इस डिस्पेंसर से यहाँ से निकलेगा। ये वाली जो रबड़ है आपको ये एक रबड़ दी गई है इसमें, ये आपने अटैच करनी है। इसको बिल्कुल ऐसे ओपन करके आपने जो सिंक में होल होगा पहले से, या आगे आपने करवाया है शेल्फ़ के अंदर जो किचन स्लैब है उसके अंदर होल करवाया, तो आपने ये वाला पार्ट ऊपर से गुजार के ये नीचे से इस तरह इसे बंद कर लेना है और इजीली आप इसे वॉश कर सकते हैं, किसी भी किस्म का फिक्स नहीं है। ये वाला पार्ट इसका अलहदा हो जाता है, ये देखें ये पार्ट अलहदा हो गया, ये अलहदा है। इवन ये भी अगर आप उतारना चाहें ये भी उतर जाता है, ये सिल्वर वाला पार्ट इसका, ये देखें हर पार्ट इसका अलहदा हो सकता है। आप इजीली वॉश कर सकते हैं और वापस फिक्स कर सकते हैं। ये देखें इस तरह फिक्स हो गया और नीचे से बोतल आप फिल करके इस तरह इसे कर लेंगे।
ये देखें, और ये आपकी soap dispenser इस्तेमाल के लिए रेडी है। जब आप इसे इंस्टॉल इस तरह कर लेंगे, या वैसे रख के नहीं इस्तेमाल कर सकते क्योंकि इसकी ये जो लॉन्ग नेक बनी हुई है ये अंडर काउंटर के लिए ही बनी हुई है। ये ओवर द काउंटर आप मतलब ऊपर रख के इस्तेमाल नहीं कर सकते, वैसे अच्छा नहीं लगेगा। अगर आपके सिंक में ये ऑप्शन है कि आप अंडर काउंटर जो soap dispenser है, हिडन soap dispenser, वो आप लगाना चाहें, या आप अपनी स्लैब के अंदर जो किचन स्लैब होती है या वॉशरूम स्लैब होती उसके अंदर सुराख करवाना चाहते हैं तो आपको पहले सुराख करवाना पड़ेगा, देन ये यूज़ होगा। होपफुली ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। एक यूज़फुल प्रोडक्ट थी, सोचा आपके साथ ओवरव्यू कर लिया जाए। काइंडली वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।